सो हेलो बच्चों, वेलकम बैक. NTA आपसे लगातार दो साल से Cyclotron के ऊपर एक एक सवाल पूछ रहा है, तो हम लोग यहाँ पे इसके concept at the same time उन दोनों क्वेश्चंस को भी देखेंगे। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले इस तरीके के आपके जितने भी ऑफ बीट टॉपिक्स है, यानी कि ऐसे टॉपिक जो बच्चा जनरली मिस कर जाता है, Theoretical वहां से आपको सवाल निकल के आते हैं, उन सभी को मैंने एक प्लेलिस्ट में डाला है और वो प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए इसको हम लोग शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने Cyclotron का बेसिक एक सेटअप है। ये जो आपके सामने लेफ्ट और राइट में डी शेप दिख रहा है, हम इसे बेसिकली डीज ही बोलते हैं। ये आपको बेसिकली मेटालिक है, कंडक्टर है, और इसके अंदर आप समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं पाया जाएगा। मैग्नेटिक फील्ड इस डायग्राम में आप देख सकते हैं आउट ऑफ द प्लेन है, और ये मैग्नेटिक फील्ड आपको इन दोनों डीज के अंदर आपको प्रेजेंट है। ठीक है, अब यहां पे आपके पास बेसिकली एक सोर्स है जो कि ऑल्टरनेटिंग सोर्स है, राइट। आप इसके सिंबल से देख सकते हैं, ये आपको बेसिकली एक ऑल्टरनेटिंग सोर्स है। सही है सर? अच्छा, अब यहां पे क्या होता है, तो हम लोग यहां पे basically moving charge in a magnetic field के कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करने वाले हैं। सपोज कीजिए यहां पे आपके पास एक चार्ज है, let me take some another colour. Suppose कीजिए यहां पे आपके पास कोई चार्ज है, चार्ज क्यू। ठीक है, इस मोमेंट पे जब ये चार्ज आपको एग्जैक्टली यहां पे है, तो हो सकता है कि ये जो आपका डी का पोलैरिटी है वो इस तरीके से होगा, प्लस माइनस। ये आपका पोलैरिटी कौन डिसाइड कर रहा है, तो ये ऑल्टरनेटिंग सोर्स डिसाइड कर रहा है। अब क्योंकि ये प्लस है, ये माइनस है, तो आप देख सकते हैं कि आपका जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो आपको इस समय लेफ्ट टू राइट डायरेक्शन में होगा, और अगर ये एक पॉजिटिव चार्ज है तो ये आपको लेफ्ट टू राइट एक्सेलरेट करेगा यहां से यहां तक, यहां से यहां तक ये एक वेलोसिटी गेन कर लेगा। ठीक है, अब जब वो यहां पे एंटर करेगा तो अब अंदर में कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, लेकिन अंदर में बच्चा आपका मैग्नेटिक फील्ड है, जिसके वजह से वो एक सेमी सर्कुलर पाथ करता हुआ यहां तक पहुंच जाता है। अब जैसे ही वो यहां पे आएगा, उसी मोमेंट पे, उसी मोमेंट पे आप समझ जाइए कि ये जो आपका ऑल्टरनेटिंग सोर्स था, अब वो इसके पोलैरिटी को प्लस कर देगा और इसके पोलैरिटी को माइनस कर देगा। अब जैसे ही वो यहां पे आया है, दोबारा से वो एक्सेलरेट करेगा, यहां पे वो वेलोसिटी और गेन कर चुका है, फिर वो उसी कांस्टेंट स्पीड से एक और सेमी सर्कुलर पाथ फॉलो करता हुआ यहां तक आएगा। अब जैसे ही वो यहां पे आया है, दोबारा से पोलैरिटी को चेंज कर दिया गया, अब ये प्लस ये माइनस, तो वो दोबारा से अब एक्सेलरेट करेगा और इसी तरीके से जो है बच्चा कार्यक्रम जो है वो चलता जाएगा। और आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे आफ्टर ईच क्रॉसिंग वो जब जब यहां से यहां जाता है या फिर यहां से यहां जाता है, वो वेलोसिटी गेन करता है। और आप जानते हैं कि रेडियस का जो फॉर्मूला होता है मैग्नेटिक फील्ड में, that is M V divided by Q B. तो अगर सर वेलोसिटी इंक्रीज करेगा यानी रेडियस भी इंक्रीज करेगा, इसीलिए आप देख सकते हैं इसका जो पाथ का रेडियस है वो कंटिन्यूसली बढ़ता जा रहा है और वो वेलोसिटी भी गेन करता जा रहा है। और फाइनली हम उसे यहां से निकाल लेते हैं और बहुत हाई स्पीड से वो यहां से निकलता है और हमें इसे जिस टारगेट पे इंपैक्ट कराना होता है हम उसे इंपैक्ट करवा देते हैं। तो बेसिक फंडा, बेसिक कॉन्सेप्ट बच्चा आपका यहां पे सिर्फ इतना ही है। अब यहां पे अपने को दो तीन पॉइंट जानने की क्या जरूरत है। अपने को सबसे पहला पॉइंट पता होना चाहिए कि ये जो आप ऑल्टरनेटिंग सोर्स चूज करते हो इसका फ्रीक्वेंसी कितना होना चाहिए। सो बेसिकली इसका जो पोलैरिटी चेंज करने का फ्रीक्वेंसी होना चाहिए वो इस चार्ज के साथ सिंक में होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत डेप्थ में नहीं जा सकते हैं, लेकिन आप इतना समझ जाइए कि frequency is going to be one by time period, और इसके ऑसिलेशन का जो टाइम पीरियड होगा that should be same as the time period of the moving charge in a circular path, जो कि कितना होता है, जो कि आपको होता है two pi M divided by Q B. तो क्यू बी में क्यू आपका ऊपर चल जाएगा, ये आपका बी हो जाएगा। सो, अगर आपसे कभी भी एग्जाम में पूछ ले कि इस सोर्स का फ्रीक्वेंसी कितना होना चाहिए, तो बेसिकली वो इतना ही होना चाहिए। दूसरा यहाँ पे पॉइंट क्या है जो कि आपको समझना पड़ेगा, दूसरा पॉइंट ये है कि मान लीजिए कि मैंने आपको ये बता दिया कि सर इसका जो ये मैक्सिमम वेलोसिटी है वो वी मैक्स है जिससे वो बाहर निकल रहा है, तो आपको ये भी पता चल गया है कि इस डी का जो रेडियस है वो कितना है, इस डी का रेडियस कितना है वो अगर आपने कैपिटल आर मान लिया है तो हम यहाँ पे कह सकते हैं ना कि sir capital R maximum is equal to M V maximum divided by charge into B. तो इस तरीके की छोटे-छोटे चीजें आपको समझ में आनी चाहिए। एक और पॉइंट यहाँ पे क्या है, एक और पॉइंट बच्चा यहाँ पे आपका ये है कि एक कंप्लीट सर्कुलर मोशन में, यानी कि एक 360 डिग्री मोशन में पार्टिकल दो बार एक्सेलरेट होता है। अगर आप यहाँ पे डायग्राम को फिर से देखें, आपका पार्टिकल यहाँ से शुरू हुआ था, एक सर्कल कब होगा, जब वो यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक वापस आया है। तो इतने एक सर्कुलर मोशन में एक बार वो यहाँ पे एक्सेलरेट किया और एक बार वो यहाँ पे एक्सेलरेट किया। वो जितनी बार एक्सेलरेट करता है it gains a kinetic energy which is equal to Q times potential difference, Q into V होता है आपका। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं कि सर एक रिवोल्यूशन में वो जो एनर्जी गेन करता है that is two into Q into V. तो ये तीन आपको कॉन्सेप्चुअल बातें बस पता होना चाहिए, इतना से आपका काम बन जाने वाला है। क्लियर है? चलिए यहाँ पे अगर हम यहाँ पे, अ, न्यूमेरिकल को देखें, एग्जाम्पल को देखें, तो ये आपसे सवाल जो था वो 2022 जून 29th शिफ्ट 1 को पूछा गया था। हालाँकि ये सवाल आपको काफी बेसिक पूछ लिया गया था। सवाल में आपसे कहता है कि एक चार्ज पार्टिकल है which, uh, moves along a circular path in a uniform magnetic field in a cyclotron. The kinetic energy of the charge particle increases to 4 times its initial value. What will be the ratio of new radius to the original radius? तो ये सवाल तो बेसिकली आपका एक सिंपल सा मूविंग चार्जेस से ही हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका जो रेडियस का फॉर्मूला होता है that is M V by Q B. आप एम वी को लिख सकते थे under root two M K by Q B, यानी radius is proportional to under root of kinetic energy. अब यहाँ पे लिख सकते हैं R two by R one is equal to under root of K two by K one. हमसे कहता है कि जो मेरा फाइनल एनर्जी था that is 4 times the initial, so K two is equal to 4 times K one, तो रेशियो आ गया two is to one, option number C. Clear है? आपसे 2021 में अगस्त में एक सवाल पूछा गया था, ये सवाल आपको थोड़ा सा अच्छा है। सवाल में हमसे कहता है if the maximum value of accelerating potential provided by the ratio frequency oscillator, ये वही है जो आपका ऑल्टरनेटिंग सोर्स था, ये 12 किलो वोल्ट है। सो बेसिकली हमें पोटेंशियल डिफरेंस V की वैल्यू 12000 वोल्ट दे दिया गया है। The number of revolution made by a proton in a cyclotron to achieve one sixth of the speed of light. तो अभी अभी मैंने आपको सिखाया था कि बच्चा एक रिवोल्यूशन में वो जो एनर्जी गेन करता है that is equal to two times Q into V. तो मान लेते हैं कि सर एन रिवोल्यूशन में वो, अ, one sixth of the speed of light achieve किया होगा, तो n into two into Q into V, that is the total energy gained which should be equal to half M V square. और वी की जगह क्या लिखोगे, सी बाई सिक्स का होल स्क्वायर। आपको बस इसी को सॉल्व करना है। When you solve it you will get the answer approximately 543। तो आप देख, देख सकते हैं कि सवाल, अ, डिसेंट है, कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे एकदम सिंपल सा है, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए कि what is the working of a cyclotron. चलिए, आई होप आपको सब कुछ समझ में आया है। और जाने से पहले जरूर से हमारा ये टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके जाइएगा और इस एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल करिए, कोई भी नोटिफिकेशन इंफॉर्मेशन मिस नहीं होना चाहिए। Take care, wish you best of luck.